नमस्कार दर्शकों, मैं Suresh Shrimali सभी मिथुन राशि वाले लोगों को आज अक्टूबर महीने के राशिफल दे रहा हूं। इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। राशिफल की शुरुआत से पहले मैं एक सफलता का गुरु मंत्र देना चाहता हूं, हो सके तो इसे अपनाइएगा जरूर। सफलता की इस दौड़, या यूं कहें कि सफलता की इस दौड़ में वही जीतता है जो सही सूझबूझ के साथ सर्वोत्तम तरीके से कार्य करता है और परफेक्शन के साथ। तो आप परफेक्शन रखिएगा, अक्टूबर की इस दौड़ में आप जीत जाएंगे। यह महीना बिजनेसमैन हो या वुमेन को व्यापार से लाभ की मात्रा को बढ़ाने का काम करेगा। अपने बिजनेस को लेकर आपको जो यात्राएं दी जाती है या जो यात्रा आप करते हैं वह यात्रा आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगी और जितना आप इसमें फिरेंगे उतना चरेंगे, यानी जितना ट्रैवल होगा उतना लाभ मिलेगा। पार्टनरशिप में आपका व्यवसाय अगर कर रहे हैं तो वो अच्छा चलेगा। मंथ की शुरुआत में आपकी राशि से बारहवें हाउस में धनेश बुध की दृष्टि होने से आपके इनकम सोर्सेस से बढ़ोतरी होगी। आय बढ़ने के साथ साथ खर्चों में भी बहुत इजाफा करने वाले हैं। हो सकता है कि ये खर्चा आने वाले टाइम में आपके लिए इन्वेस्टमेंट साबित हो जाए। बिजनेस के क्षेत्र में किसी अन्य शहर में नई ब्रांच खोलना और नए कुछ लोगों की भर्ती करना, अपने ऑफिस में टेक्निकली कुछ नए सोर्सेज को लाना आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। अगर आप शेयर बाजार में, किसी ज़मीन में, किसी स्थायी संपत्ति में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसकी प्रबल संभावना है कि वह आपको लाभ दे सके। इस अवधि में यदि आप पूर्ण एकाग्रता के साथ और अपने लक्ष्य को अपने सामने रखते हुए अगर हर कार्य हर कार्य को करेंगे और तैयारी परफेक्ट रखेंगे तो ये समझ लीजिए कि अक्टूबर माह आपके लिए यादगार साबित होगा और 2020 के लिए आप अक्टूबर माह में बहुत बड़ी नींव रख सकते हैं। यदि आप कोई नई नौकरी की तलाश में हैं और आपने इंटरव्यू दे रखा है तो उसमें सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आपको नौकरी में अप्लाई करना है तो यह काम आप किसी भी मंडे, फ्राइडे और संडे को करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। नौकरी कर रहे व्यक्तियों के लिए नए टास्क, नए कुछ चैलेंजेस जिसे हम जिम्मेदारी कहते हैं, यह आपकी बढ़ने वाली है और इससे ही आपको बड़ा लाभ मिलेगा। करियर को आगे ले जाने में भाग्य आपका साथ देगा और कई बार हम ऐसा देखते हैं कि हम भाग्यशाली अपने आप को मानते हैं। कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि हमारे दो चार काम नहीं हुए तो हम अपने आप को दुर्भाग्यशाली माने। नहीं, दो चार काम जिंदगी में ना होना दुर्भाग्यशाली की निशानी नहीं है, बल्कि भाग्यशाली होने की निशानी है कि आप आगे जाकर और बेहतर काम कर सकें। प्रेम संबंध, पर्सनल लाइफ के मामले में स्थिति आपकी बेटर रहेगी। एक दूसरे को जानने का अवसर मिलेगा और एक दूसरे को मिलने का भी अवसर मिलेगा। जो लोग शादीशुदा नहीं हैं लेकिन प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं, किसी रिलेशनशिप में, तो ये आपसी तालमेल, सूझबूझ और माता-पिता के आशीर्वाद से ये मान लीजिए कि अब आप विवाह के बंधन में बंधने वाले हैं और इसी आपसी तालमेल की वजह से एक दूसरे के दिल जीतने का काम आप करेंगे और इससे आपका जो कोल्ड वॉर या हॉट वॉर जो चल रहा था वह धीरे धीरे समाप्त होगा और प्रेम संबंध विश्वास में तब्दील होंगे। अगर आप वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार के तकलीफ से गुजर रहे थे तो निश्चित मानिए कि यह नवरात्रि और दीपावली आप दोनों को वापस साथ रहने लाने का काम कर देगी। शादीशुदा पुरुषों हो पुरुष हो या महिला हो, जीवन साथी के साथ पूर्ण सहयोग के लिए आपको पूर्ण सहयोग देने का काम करना चाहिए। परिवार के सभी लोगों को आपको एकजुट करने का जो मौका है वो मिलेगा। स्नेह प्यार वातावरण बनाए रखने के लिए आपकी भूमिका इस महीने बहुत अहम होगी। इस महीने खर्चे बहुत बढ़ने वाले हैं, लेकिन इसके लिए आप अपनी पत्नी या परिवार वाले लोग, पत्नी है तो पति को दोष मत दीजिएगा। इस महीने खर्चे वैसे भी ज्यादा होने वाले हैं। दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा समय है कि आप कंसीव कर लें या संतान के लिए प्लान करें। पति पत्नी एक दूसरे के साथ रोमांटिक पल भी बिताएंगे और रोमांचक क्षण भी एंजॉय करेंगे। जीवन साथी से आपका भावनात्मक लगाव बढ़ेगा। अब आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि आप अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने वाले हैं। कई बार आपने देखा होगा कि लोग अपनी प्रोफेशनल लाइफ में इतने बिजी रहते हैं कि परिवार पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। आपके अंदर ये काबिलियत पैदा हो जाएगी कि आप परिवार पर भी ध्यान देंगे। शुक्र की घर वापसी और सूर्य का नीच राशि का होना, ये दोनों ही आपके लिए पॉजिटिव और नेगेटिव है। लेकिन ये नेगेटिव ज़्यादा नहीं है क्योंकि सूर्य जब नीच राशि होते हैं तो अधिक कॉन्शियस हो जाता है आदमी, इसलिए आप गलत काम से बचेंगे। उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाने वाले, ऑलरेडी पहुंचे हुए विद्यार्थियों के लिए बहुत शुभ समय है। अगर आप पढ़ाई के साथ साथ कोई एक्स्ट्रा जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत परफेक्ट टाइम है। साथ ही उनके लिए भी अच्छा समय है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मैं इस तैयारी में आपकी मेहनत करने की जो क्षमता है उसे और बढ़ाने की तरफ इशारा कर रहा हूं, क्योंकि यह समय आपकी नीच राशि के सूर्य का है जो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस कर सकता है। इस महीने अगर आप आंखों की तकलीफ से, हड्डियों की किसी तकलीफ से गुजर रहे हैं तो आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। जोड़ों का दर्द स्पेशली आपको परेशान कर सकता है और आंखों में भी आंखों में भी तकलीफ दे सकता है। अगर आप इस महीने कोई नई फिल्म, एंटरटेनमेंट जुड़े हुए काम कर रहे हैं या फिर आप खिलाड़ी हैं तो आप देखिएगा परफॉर्मेंस आपकी बेटर होगी। सिर्फ मंगलवार और शनिवार को विशेष ख्याल रखिएगा, कुछ लोग हैं जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ऐसे में अपने स्वास्थ्य और अपने जो आसपास के माहौल को अगर आप सकारात्मक रखते हैं तो आपके लिए लाभदायक समय रहेगा। प्रोफेशनल जीवन में पहले की अपेक्षा अधिक बढ़त बनाने में आप सफल होंगे। मंथ एंड में आपके व्यक्तित्व की सराहना होगी और आपकी जो इमेज है वो बेहतर होगी, जिससे आपका मन भी प्रसन्न होगा और आपको लगेगा यस मैंने कर दिखाया और सेटिस्फैक्शन मिलेगा। आपके कार्य और व्यवहार से लोग प्रसन्न होंगे और आपकी वजह से लोगों को कुछ काम मिल सकता है या उनकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। आप कई कामों को एक साथ करने का कोशिश नहीं करें, बल्कि एक एक करके काम करेंगे और उससे गति देने का प्रयास करेंगे तो बहुत कामयाब हो पाएंगे।
जो लोग जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, अपने सबॉर्डिनेट, अपने सीनियर मंत्री, उन लोगों से आपको बहुत इज्जत मिलने वाली है, प्रोत्साहन मिलने वाला है। आप कुछ बढ़ती हुई जरूरतों को पूरा करने के लिए हल्के से परेशान जरूर रहेंगे, लेकिन मैं आपको कुछ डेट्स देना चाहता हूं सभी मिथुन राशि वाले लोगों को, जो शुभ कार्यों के लिए 3, 4, 26, 27, 30 और 31 ये तारीख किसी नौकरी के लिए अप्लाई करना, बिजनेस में कोई नई भर्ती करना, घर में कोई चीज़ की खरीदारी करना, शुभ और मांगलिक कार्यों करने के लिए अच्छा रहेगा। लेकिन कुछ डेट दे रहा हूं जो सतर्क रहना, सावधानी रखना हर मोर्चे पर आपके लिए जरूरी होगा। उसमें 5, 6, 15, 16, 19, 20, 24 और 25 तारीख आपके लिए विशेष ध्यान रखने वाली होगी। अब मैं सभी मिथुन राशि वाले लोगों को वो खास उपाय बताने जा रहा हूं जिन्हें करके निश्चित रूप से आप शुभ प्रभाव को बहुत शुभ बना सकते हैं और जो अशुभ प्रभाव उससे काफी हद तक कम कर सकते हैं। इसी कड़ी में शुरुआत आपको सितंबर माह में ही करनी होगी। <clears throat> 29 सितंबर से शुरुआत हो रही है नवरात्रि की, मां दुर्गा के विशेष पर्व की। यह शक्ति की उपासना के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। आपको क्या करना है, पूरे परिवार सहित हरे रंग के भी कपड़े या तो पहने या एक रुमाल अपने पास रख लें पूरे नौ दुर्गा में, पूरे नवरात्रि में। और मां दुर्गा की आराधना करते हुए ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र की एक माला जाप रोज करनी है। हो सके तो बच्चे, परिवार के सभी सदस्य करें और साथ ही तारा कवच का पाठ भी करना चाहिए। 8 अक्टूबर को विजयदशमी के पर्व पर सभी कार्यों में विजय प्राप्ति और हमारे 10 विकारों को दूर करने के लिए राम दरबार पर बेसन के लड्डू का भोग लगाना मत भूलिएगा। और यही प्रार्थना करें प्रभु श्री राम और हनुमान जी से कि हमें शक्ति प्रदान करें ताकि हम अपने विकारों को दूर कर सकें और जीवन में हर पल सफलता अर्जित कर सकें। <clears throat> अखंड सौभाग्यवती बनने के लिए, पति की दीर्घायु के लिए और परिवार की खुशहाली के लिए 17 अक्टूबर को करवा चौथ के विशेष पर्व पर हरिद्रा गणेश प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए और श्री गणेश जी की कृपा प्राप्ति करने के लिए दूर्वा की एक माला बनाकर ओम श्रीम गंग गणाधिपतये नमः मंत्र का जाप एक माला यानी 108 बार उच्चारण करते हुए गणेश जी को अर्पित करें गुड़ के साथ। फिर देखिएगा कैसे विघ्न हटते हैं। और धनतेरस से लेकर भैया दूज के विशेष कार्यक्रम तो मैं दे ही रहा हूं, जो आर्थिक और हर प्रकार की सुख समृद्धि के लिए आपके लिए काम आ, काम आएंगे। इन उपायों को करने के लिए आप YouTube पर हमारे दूसरे एपिसोड्स जरूर देखिएगा। 13 अक्टूबर शरद पूर्णिमा पर रात्रि में यानी सूर्यास्त होने के बाद लक्ष्मी जी की छोटे नारियल से पूजा करके उसे पूजा स्थान पर स्थापित करें। अष्टलक्ष्मी पर 8 कमल पुष्प चढ़ाकर महालक्ष्मी अष्टकम का पाठ करने से भी माता लक्ष्मी निर्धनों के जीवन में प्रवेश करती है और उन गरीब लोगों को भी अमीर बना सकती है जो आप जैसा जीवन चाहते हैं वो मिल सकता है। तो मैं आप सभी मिथुन राशि वाले लोगों को शुभकामनाएं देता हूं अक्टूबर माह की और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपके सारे काम हर जाए।
आज इतना ही। मुझे अपनी जुबान को यहीं विराम देने के लिए आज्ञा दीजिए। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।